So ladies and gentleman, attention please, मैं Gautam Chaudhary एक बार फिर आप सबके सामने आया हूं एक नई और दमदार वीडियो के साथ में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड के कुछ एक्टर्स के बारे में, कुछ मल्टी स्टार्स के बारे में, जो हम जैसे लोगों की वजह से हमारे सर पे चढ़ के बैठते हैं और फिर हमारे कानों में मूतते हैं। तो सबसे पहले तो कुछ एक्टर्स के फैन को ना बुरा लग सकता है, इसलिए मतलब सहन कर लेना। और अगर गलती से गलती से अगर मेरे मुंह से कुछ उल्टा सीधा निकल जाए तो एडवांस में सॉरी। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। खैर, सुशांत सिंह राजपूत का केस अभी तक ठंडा भी नहीं हुआ है और नई नई बातें सामने निकल के आ रही है कि उस बंदे के साथ में ये हुआ था, उसको उसने सुसाइड किया था या फिर उसको कुछ लोगों ने मरवाया था। ये बात आप लोग भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं और पूरी दुनिया जानती है कि वो सुसाइड तो था नहीं, प्लान करके उसको मारा गया था और कौन लोग उसके पीछे थे ये बात सब जानते हैं। वो बंदा हुआ था नेपोटिज्म का शिकार, ठीक है। हालांकि ये दिक्कत उसकी अकेले की नहीं थी। मुंबई में जो इंसान कलाकार बनने के लिए जाता है ना, चाहे वो सिंगर हो, चाहे वो डांसर हो या फिर चाहे वो एक्टर हो, हर उस इंसान के साथ ये नेपोटिज्म वाली दिक्कत होती है। और नेपोटिज्म का आसान सा मतलब होता है कि भाई अपने लोगों को काम देना, अपने रिश्तेदारों को काम देना, अपने बंदों को काम देना और बाहर से आए लोगों को भाव तक भी ना देना। बाहरी लोगों को भाव क्यों देंगे? ये जितने भी स्टार किड्स हैं ये सांप की तरह कुंडली मार के बैठे हैं उधर, तो कहां से मिल जाएगा बाहरी लोगों को काम? वैसे भी इनको अपने माँ बाप के दम पे काम मिल गया तो मिल गया, वरना घंटा भी इनको नहीं पूछता कोई। और वैसे भी ये सब जो है ना, ये आलिया भट्ट, सोनम कपूर, अर्जुन कपूर, अर्जुन आ, आ, सूरज पंचोली, आ, सोनाक्षी सिन्हा, आ, सोनम कपूर, आलिया भट्ट, अगर और लोगों की तरह और एक्टर्स की तरह ये लोग मतलब स्ट्रगल करके आए होते हैं ना, वो जितनी बड़ी स्ट्रगल बनती है एक अनन्या पांडे, अगर और लोगों की तरह ये लोग स्ट्रगल करके आए होते हैं ना लाइफ में और एक्टर्स की तरह, तब जाके इनको मालूम पड़ता है कि जिन एक्टर्स का या फिर जिन एक्ट्रेसेस का ये लोग काम खा जाते हैं ना, तब कैसा लगता है, कैसा महसूस होता है। लेकिन इनको आगे बढ़ाने वाले कौन लोग हैं? हम लोग हैं। इनको हिट कौन कराता है? हम लोग कराते हैं। इनको सोशल मीडिया पे फॉलो कौन करता है? अरे हम लोग करते हैं। एक मूवी आई थी जॉन अब्राहम की मद्रास कैफे, और उसी के साथ में एक मूवी आई थी Veere Di Wedding. Madras Cafe flop हो गई और वीरे दी वेडिंग ने कमा लिए सौ करोड़ रुपए। कैसे कमा लिए भाई? हम लोगों की जेब से कमाए। और हाल ही में पिछले साल एक मूवी आई थी छिछोरे, ठीक है, मूवी अच्छी थी, बहुत बढ़िया, मतलब एकदम बॉक्स ऑफिस कलेक्शन भी उसका बढ़िया दो सौ ढाई सौ करोड़ का था, सुपर डुपर हिट मूवी थी, लेकिन अवार्ड के मामले में जीरो, उसको कोई अवार्ड नहीं मिला। और वहीं उसी के मतलब आगे पीछे मूवी आई थी student of the year two, जिसको हम टट्टी टू के नाम से भी जानते हैं, जो करण जौहर की आज तक की बिल्कुल रद्दड़ मूवी मुझे लगती है, उसको फिल्म फेयर अवार्ड भी मिल गया और अनन्या पांडे को बेस्ट डेब्यू फीमेल का अवार्ड मिल गया। मतलब भाई कैसे यार, ये नेपोटिज्म नहीं है तो और क्या है, है? ये हम लोगों का सपोर्ट नहीं है तो क्या है बताओ? हम लोग खुद ढंग की मूवीज देखते नहीं है और फिर बोलते हैं कि भारत में अच्छी मूवीज नहीं बनती, और फिर हम हॉलीवुड देखते हैं या साउथ की मूवीज देखते हैं, उनकी तारीफ करते हैं। अरे जब तक भारत में या फिर बॉलीवुड में दबंग थ्री, रेस थ्री और बागी थ्री जैसा सिनेमा चलता रहेगा, लोगों का चूतिया कटता रहेगा। हम लोगों को खुद इन फालतू मूवीज का, इन फालतू डायरेक्टर्स का जो नेपोटिज्म को सपोर्ट करते हैं, इनका बॉयकॉट करना पड़ेगा। और बॉयकॉट से याद आया कि जब टिकटॉक बैन करने वाली बात थी तो पूरे भारत के लोगों ने जबरदस्त यूनिटी दिखाई।
कि चाइनीज एप्लीकेशंस को बंद करो, टिकटॉक है इसका बॉयकॉट करो, इसको हटाओ, और किया भी, सब लोगों ने किया, पूरा साथ दिया। और यही यूनिटी, यही बॉयकॉट अगर हम इन नेपोटिज्म करने वाले जो लोग हैं इनके साथ किया जाए तो कितना अच्छा रहेगा। जो रियल स्ट्रगलर्स हैं, जो रियल एक्टर हैं, मतलब उनको उनको भी काम मिलेगा, उनका टैलेंट भी बाहर निकल के आएगा। बात तो मतलब इसका बॉयकॉट तो हमें करना पड़ेगा ना। जैसे कि करण जोहर है जो खुलेआम बोलता है अपने सारे इंटरव्यूज में कि भाई नेपोटिज्म रॉक्स। Sanjay leela Bhansali जिसने दो सुपरहिट मूवीज बाजीराव मस्तानी और रामलीला मूवी सुशांत सिंह राजपूत से छीनकर किसको दी? उसको बेवकूफ को, रणवीर सिंह को। यश राज जो इस मामले में नंबर वन पे है, और सलमान खान, खैर इस इंसान के बारे में तो क्या ही बात करें, ये तो भगवान है भाई, भगवान, नेपोटिज्म की दुनिया का भगवान है ये बंदा। और इस इंसान को भी ना अपने पापा की वजह से, सलीम खान की वजह से इनको काम मिल गया सलमान खान को, वरना कोई कुत्ता भी नहीं पूछता बॉलीवुड में इस बंदे को, अरे क्या था ये। और बाकी हमने सर पे चढ़ा दिया कि अरे सलमान खान की बॉडी ये, सलमान खान के लुक्स ये, सलमान ये, सलमान वो, अजीब मेरा। अरे रियल टैलेंट को बढ़ावा दो, जैसे कि नवाजुद्दीन सिद्दीकी, आयुष्मान खुराना, राजकुमार राव, पंकज त्रिपाठी, इनकी मूवीज देखो, इनको सोशल मीडिया पे फॉलो करो इंस्टेड ऑफ सलमान खान और आलिया भट्ट और सोनम कपूर, टाइगर श्रॉफ। और टाइगर श्रॉफ से याद आया कि जो लोग टाइगर श्रॉफ के फैन है ना, उनको ना मैं एक बात बोलना चाहता हूं कि एक नजर, सिर्फ एक नजर विद्युत जामवाल पे डाल के देखे, तब आप लोगों को मालूम पड़ेगा कि आप लोग कौन से अंधेरे में थे अभी तक का। इरफान खान और सुशांत सिंह राजपूत के चले जाने के बाद इस दुनिया से हम लोगों को एहसास होता कि ये कितने बड़े एक्टर थे, कितने टैलेंटेड थे। अगर ये बात पहले पता होती तो सुशांत सिंह राजपूत आज जिंदा होता। खैर इरफान खान तो बीमार थे, इंसान के जीते जी उसको वैल्यू देनी चाहिए, वरना मरने के बाद तो दुश्मन भी कंधा देने के लिए आ जाते हैं। सच्ची बातें कड़वी होती है, अक्सर सीधे दिल पे लगती है, अगर किसी को लगी हो ना तो हम सॉरी। तो बातें तो बहुत है करने के लिए, किसी दूसरी वीडियो में करूंगा, आज बस इतना ही। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब कर दो, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा देना ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, क्योंकि अगली वीडियो बहुत जल्द आने वाली है। और शेयर भी कर देना इस वीडियो को, और लाइक तो बनता है बॉस। तो मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद, ब्रेक वही अपना तीन से चार दिन का। Till then take care guys, keep dreaming and keep smiling, सपने देखते रहने का।